गुड मॉर्निंग स्टूडेंट बच्चों, आज मैं आप लोगों को CLASS THREE, बच्चों, आज मैं आप लोगों को हिंदी में CLASS THREE से चैप्टर सिक्स से हमसे सब कहते हैं मैं चिंतन से संबंधित प्रश्न उत्तर बताने जा रही हूँ, जिसको कि आप लोग बिल्कुल ही ध्यानपूर्वक सुनेंगे। क्वेश्चन एक है, पाठशाला में और घर में तुम्हें क्या-क्या करने के लिए कहा जाता है और क्या-क्या करने के लिए मना किया जाता है, नीचे वाले तालिका में लिखो। आपको ऐसे दो, दो कॉलम, दो तालिका बना लेना है, एक करो एक मत करो। मतलब पाठशाला और घर में तुम्हें क्या-क्या करने के लिए कहा जाता है, पाठशाला और घर में जो तुम्हें करने के लिए कहा जाता है वो आपको करो वाले तालिका में लिख, लिखना है और जो नहीं करने के लिए कहा जाता है उसे आपको मत करो वाले तालिका में लिखना है। तो पाठशाला और घर में तुम्हें क्या-क्या करने के लिए कहा जाता है और क्या-क्या करने के लिए मना किया जाता है उसको आपको नीचे वाले तालिका में लिखना है। तो पाठशाला और घर में क्या-क्या करने के लिए कहा जाता है, तो अध्यापिका द्वारा आपको गृह कार्य करने के लिए कहा जाता है, घर साफ रखने के लिए कहा जाता है, घर में मैदान में पार्क में जाकर खेलने के लिए कहा जाता है और स्कूल के नियमों का पालन करने के लिए कहा जाता है। और क्या-क्या करने के लिए नहीं कहा जाता है, तो गंदगी और कागज़ इधर उधर फैलाने के लिए मना किया जाता है, दीवार और टेबल पर लिखने के लिए मना किया जाता है, पार्क में फूल नहीं तोड़ने के लिए मना किया जाता है और शोर मचाने के लिए मन और शोर नहीं मचाने के लिए मना किया जाता है। सालू को बहुत सी चीज़ों के नाम आते हैं, उसने नामों को लिख लिख कर पट्टी भर ली है, वे नाम मैंने नीचे लिख दिए हैं। सालू ने इन सभी चीज़ों की सूची बनाई है, एक ताल, एक सूची बनाई है, नाम लिख लिख के रखी है। एक सालू नाम की एक लड़की है, क्या क्या रखी है, शक्कर, कबड्डी, पपीता, मारकुटाई, लोमड़ी, गुलाब जामुन, शेर, ककड़ी, शतरंज, बल्ला, मगर, लड्डू, गाय, बेर, पेड़ा, बकरी, गिल्ली, गिल्ली, कबूतर, पतंग, मसाला, लट्टू, तोता, सहतूत, चटनी। सालू ने इन सब की एक सूची बनाई है, नाम लिख लिख के उसने रख ली है। तो अब सालू यह सोच रही है कि इस नाम को किस खाने में लिखना है, क्या हम और हमें इसकी और हमें इसकी मदद करना है। तो हमें इसके लिए क्या करना है, तीन तरह के कॉलम बनाना है। पहला, एक अक्षर के हिसाब से आपको कॉलम बनाना है, अक्षर के हिसाब से आपको कॉलम बनाना है। दूसरा, आपको जानवर या पक्षी, जानवर या पक्षी, तीन कॉलम बनाना होगा, जानवर या पक्षी, खाने पीने का सामान और खेल, खेल के नाम का सामान। आपको इतना ये कॉलम बनाना होगा, एक अक्षर वाले नाम का कॉलम, दूसरा जानवर या पक्षी वाले नाम का कॉलम, तीसरा खाने पीने का सामान का कॉलम और चौथा है खेल के, खेल का नाम या सामान।
तो अक्षर में हम लोगों ने लिया है पहले ब। तो ब से जान, कौन सा जानवर आ रहा है? बकरी और बत्तख। खाने पीने का कौन सा सामान आ रहा है? बेर, बेल, बर्फ़ी। और खेल का कौन सा सामान आ रहा है? तो बल्ला, बॉल, वॉलीबॉल। उसके बाद हमने अक्षर लिया है म। म से कौन सा जानवर आ रहा है? मगरमच्छ, मछली, मैना। और खाने पीने का कौन सा सामान आ रहा है? मलाई, मसाला, मक्खन। और खेल का कौन सा नाम का सामान आ रहा है? मलयुद्ध या मलखम। उसके बाद है क। क से कौन सा, क क से कौन सा जानवर आ रहा है? कबूतर। खाने पीने का कौन सा सामान आ रहा है? ककड़ी, करेला, किशमिश। और खेल का कौन सा सामान? कैरम और क्रिकेट। ल से लोमड़ी, लड्डू और लट्टू। प से पांडा जानवर का सामान जानवर का नाम हुआ और खाने के सामान में पपीता, पेड़ा और खेल के नाम का सामान से पतंग। ग से गाय जानवर हुआ और खाने पीने और खाने पीने के सामान में गुलाब जामुन और खेल के सामान में गिल्ली डंडा। उसी तरह तलावी श तलावी श से शेर जानवर के नाम में आया और खाने पीने के नाम में शक्कर, शरीफा और खेल के सामान में शतरंज। तो ऐस तो ये आपको इस तरह का एक सूची बना के आपको इसी तरह से लिखना होगा, आपको एक कॉलम बना के। क्वेश्चन दो, टू है, ऐसे ही खेल तुम और अक्षरों के साथ खेल सकते हो खेल सकते हो, अलग तरह तरह के खाने भी बना सकते हो, जैसे ट से शुरू होने वाली गोल या लाल चीज़। अब आपको इसको क्या करना है कि अब आपको इसको वर्णमाला के हिसाब से, वर्णमाला के हिसाब से क्रम में लगाना है। जैसे कि जानवर या पक्षी, खाने पीने का सामान या खेल के नाम के साथ आपको वर्णमाला के हिसाब, जैसे पहले जो अक्षर आता है, जैसे क आया, क के बाद ख आता है, ख के बाद ग आता है, तो आपको उसी हिसाब से वर्णमाला के हिसाब से इसको क्रम में लगाना है। तो जानवर या पक्षी में क से पहले आया कबूतर, उसके बाद गाय, उसके बाद तोता, पांडा, बकरी, मगर, लोमड़ी, शेर। खाने के पीने के सामान में क से पहले आया ककड़ी, उसके बाद गुलाब जामुन, चटनी, पपीता, पेड़ा, बेर, मसाला, लड्डू, शक्कर, शहतूत। खेल के नाम में सामान में आया कबड्डी, गिल्ली, पतंग, बल्ला, लट्टू और शतरंज। इसमें क्या किया गया है कि आपको वर्णमाला के हिसाब से, मतलब पहले जो अक्षर आया है, सबसे पहले अक्षर क आता है, उसके बाद ख, ग, आपको जो ऑप्शन पीछे दिया गया था उसी हिसाब से उसको वर्णमाला के हिसाब से लगाया गया है।
हमसे सब कहते कविता में जिन लोगों, चीज़ों और जगहों के नाम आए हैं, उन्हें नीचे दी गई तालिका में लिखना है। हमसे सब कहते कविता में जिन लोगों, चीज़ों और जगहों के नाम आए हैं, उन्हें नीचे दी गई तालिका में लिखना है। आपको ऐसे तीन तालिका बनाने होंगे, एक लो, एक लोग का, एक चीज़ का और एक जगह का। ऐसे करके आपको तीन तालिका बनाने हैं और आपको इसमें नाम लिखना है। जैसे कौन कौन लोग आए हैं तो भैया आए हैं, अम्मा आए हैं, चाँद आए पापा आए हैं, बादल आए, सूर्य आए। और कौन कौन सी चीज़ें आई हैं तो खिलौने का नाम आया है। जगह कौन कौन सा आया है तो यहाँ, अंदर, घर, भर, बाहर। और ये इसमें आया है, लोग में आए हवा और हम सबका। तो बच्चों आपको क्या करना है, आपको इन सब, इन सबों को कॉपी में साफ साफ लिख के लिख लेना है और इसको फिर याद करना है। धन्यवाद।